जीवन में साथी की सबको ज़रूरत होती है। एक समय पर जीवन साथी भी सबको मिलता ही है, लेकिन शादी के बाद भी भारत में अब लोग साथी ढूंढ रहे हैं, जिसमें महिला और पुरुष दोनों शामिल हैं। और ऐसे कई सारे ऐप भी मौजूद हैं सोशल मीडिया पर, जिसके ज़रिए शादी के बाद भी लोगों को सामने वाले से दोस्ती करवाया जाता है और फिर वहाँ पर एक दूसरे के इतने पास वो लोग आ जाते हैं, जिसका नतीजा उनकी शादीशुदा ज़िंदगी पर पड़ता है, जो कि शादीशुदा ज़िंदगी खराब और बर्बाद हो जाती है। और ऐसा एक ऐप है जो कि अपना डेटा अब शेयर कर रहा है और बताया है उसने कि सिर्फ भारत से करीब दो मिलियन ऐसे लोग हैं जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में विश्वास रखते हैं और वो उस ऐप का इस्तेमाल करके शादी के बाद भी किसी और के साथ रिलेशन में आना चाह रहे हैं। जानकर आपको हैरानी होगी कि उस डेटा में महिला और पुरुष दोनों शामिल हैं। तो क्या कहता है रिपोर्ट, आपको बताते हैं और किस तरीके से अब इस सोशल मीडिया के ज़माने में भारत की संस्कृति अब खतरे में आ चुकी है, ये भी समझाएंगे और ये भी बताएंगे कि किस तरीके से अब लोगों की शादीशुदा ज़िंदगी बर्बाद हो रही है, उसकी वजह क्या है और कैसे आपको इसे सुधारना है। बाकी अब नमस्कार, आप Janta Junction देख रहे हैं और मैं आपके साथ वंदना पांडे। साथी की सबको ज़रूरत होती है और ऐसा इसीलिए क्योंकि आप उससे अपना सुख दुख बांट सके। सबकी जीवन में कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति ज़रूर होता है जिसके साथ वो खुशी के पल और गम के वो आंसू भी साझा करता है। लेकिन आज के समय में एक सच्चा दोस्त, सच्चा जीवन साथी मिल पाना काफ़ी मुश्किल है, जिसके लिए लोग अब डेटिंग ऐप का भी इस्तेमाल करने लगे हैं, जिसके लिए कई सारे ऐसे ऐप भी मीडिया, सोशल मीडिया पर मौजूद हैं जहां पर आप दोस्त बनाते हैं और अगर आप दोनों एक दूसरे के साथ खुश हैं तो आगे चलकर शादी भी दोनों की हो जाती है। लेकिन ये तो थी डेटिंग ऐप की कहानी, लेकिन अब एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के लिए भी ऐप बनाए जा रहे हैं, जहां शादीशुदा लोग एक दूसरे से मिलते हैं, बातें करते हैं और फिर आगे प्यार करके शादी करने के चक्कर में अपनी शादीशुदा ज़िंदगी और ना जाने कितने लोगों की ज़िंदगी वो बर्बाद कर बैठते हैं। भारत में टिंडर और बम्बल ऐसे कई सारे डेटिंग ऐप हैं जो कि लोगों को सही पार्टनर ढूंढने में मदद करते हैं। लेकिन आज हम एक्स्ट्रा मैरिटल ऐप ग्लीडन की बात कर रहे हैं, जिसने एक रिपोर्ट में ये खुलासा किया है कि शादीशुदा लोग अपने जीवन साथी से अब खुश नहीं हैं और यही वजह है कि वो इस ऐप पर आते हैं और दूसरा लाइफ पार्टनर ढूंढने लग जाते हैं। और जानकर आपको हैरानी होगी, लेकिन करीब दो मिलियन लोग सिर्फ भारत से हैं। इस ऐप का इस्तेमाल भारत से सिर्फ 20 लाख लोग करते हैं। साल 2009 में इसकी शुरुआत फ्रांस में हुई थी, लेकिन अब धीरे-धीरे भारतीय भी इससे जुड़ चुके हैं। Extra marital dating app Gleeden का इस्तेमाल कर भारत से भी महिला और पुरुष शादी होने के बाद भी पार्टनर की तलाश में वहां जा पहुंचते हैं और इसकी जानकारी खुद कंपनी ने दिया है, जहां बताया गया है कि 20 लाख यूजर्स सिर्फ भारत के हैं। ये आंकड़े सबसे ज्यादा तब बढ़े हैं जब देश में कोरोना महामारी थी। कोरोना के वक्त जब सब अपने अपने पार्टनर के साथ थे, घर में अपने पति पत्नी के साथ मौजूद थे, बावजूद उसके लोग अपने पति पत्नी को छोड़ उस समय उन्हें समय ना देकर फोन में लगे हुए थे और इस ऐप पर साथी ढूंढ रहे थे। इस डेटिंग ऐप ने अपनी रिपोर्ट में ये भी बताया है कि ग्लिडन पर ज्यादातर भारतीय यूजर्स को देखकर कंपनी भी हैरान है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि भारत में शादी एक पवित्र रिश्ता होता है। सात वचन लेकर सात फेरे शादी वक्त लिए जाते हैं, जो सात जन्म तक साथ निभाने का जो वादा किया जाता है वो सारे वादे लोग भूलकर इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिसमें पुरुष और महिला दोनों शामिल हैं। हाउस वाइफ भी इसमें ज़्यादातर देखी जा रही हैं और ऐसा नहीं है कि जो लोग कहीं पर काम करते हैं वो लोग इसमें नहीं हैं, बल्कि इसमें इंजीनियर, बिजनेसमैन, मोटिवेशनल स्पीकर, बड़े-बड़े अधिकारी, डॉक्टर, ये सब इस लिस्ट में शामिल हैं। ऐसे सभी लोग इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं और अपने लाइफ पार्टनर को छोड़ कोई और पार्टनर की तलाश में इस ऐप पर जा बैठे हैं। कंपनी का कहना है कि ग्लिडन एक डेटिंग ऐप है जिसे खासकर विवाहित लोगों के लिए डिजाइन किया गया है, क्योंकि जरूरी नहीं है कि शादी के बाद जिसके साथ आप रह रहे हैं वो आपको समझे, आपकी बातें सुने, आपको समय दे। ये भी ज़रूरी नहीं कि एक बार शादी हो जाए तो पूरी ज़िंदगी वो आदमी या औरत, मतलब कि आपका जो लाइफ पार्टनर है वो जैसा भी हो आपको उसे झेलना ही है, उसके साथ रहना ही है। ऐसे सभी धारणाओं को ख़त्म करने के लिए ऐसे ऐप बनाए जाते हैं ताकि लोग ज़िंदगी में अपनी खुशी को सबसे ऊपर रखें, ना कि लोगों की बातों को और रिश्तों को। लेकिन हम अगर भारत की बात करें तो भारत में आज भी शादी को एक पवित्र रिश्ता माना जाता है। ये एक ऐसा बंधन होता है जिसमें बंद कर दो लोग एक दूसरे के हमेशा हमेशा के लिए हो जाते हैं और उन्हें एक दूसरे को समझना होता है, एक दूसरे की बातें सुननी होती है, एक दूसरे का साथ हमेशा हर मोड़ पर निभाना होता है। लेकिन अब अगर 20 लाख शादीशुदा लोग इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि आने वाले समय में ये आंकड़ा कहाँ पहुंच जाएगा और अगर ऐसे ही चलता रहा तो फिर हमारे देश की संस्कृति का क्या होगा। शादी जैसे बंधन का मजाक उड़ाया जा रहा है, इसलिए इस डेटिंग ऐप को बढ़ावा ना देकर आप अपने लाइफ पार्टनर को समय दें तो आपके लिए और हमारे देश की संस्कृति के लिए भी ज़्यादा बेहतर होगा। सबसे पहले तो आप वही लाइफ पार्टनर चुनें जिसके साथ आप खुश रहते हैं, जो आपको समझता हो, जो जिसके साथ आपको समय बिताना पसंद हो और आपको लगे कि आप पूरी ज़िंदगी उसके साथ गुजार सकते हैं। ऐसे में ऐसे डेटिंग ऐप को बढ़ावा भी नहीं मिलेगा और आप भी खुश रहेंगे। और हमारी संस्कृति की अगर हम बात करें तो वो भी बची रहेगी, क्योंकि आपका आज का एक एक फैसला हमारे आने वाले जनरेशन को, उसके सोच को बदलेगा। इसीलिए कोई भी कदम सोच समझ कर उठाएं और भारतीय संस्कृति का भी ध्यान रखें। बाकी कंपनी ने जो खुलासा किया है, रिपोर्ट में जो बात सामने आई है कि 20 लाख लोग, करीब 2 मिलियन लोग इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं और शादीशुदा जिंदगी को अपनी बर्बाद कर रहे हैं, तो आप इस आंकड़े को यहीं तक रहने दें तो सही होगा। तो अब आप अपनी राय बताइए, जिस तरीके से लोग रिश्तों को भूल सोशल मीडिया पर ज़्यादा व्यस्त रहने लगे हैं, डेटिंग ऐप्स का इस्तेमाल करने लगे हैं, इन सभी चीज़ों को लेकर आपकी क्या राय है? कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया आप साझा कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी अन्य खबरों के लिए बने रहें Janta Junction के साथ। कैमरे के पीछे थे विशाल और मैं थी आपके साथ वंदना। धन्यवाद।